ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं लता देवी चौहान। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। मुख्यमंत्री मितान योजना के तहत अब लोगों को घर बैठे पैन कार्ड बनवाने की सुविधा मिलेगी। मुख्यमंत्री ने मुख्य सचिव से वृक्ष संपदा की कार्ययोजना तैयार कर मंत्रिपरिषद की होने वाली बैठक में पेश करने को कहा। समाज को एकता, भाईचारे और समरसता का संदेश देने वाले बाबा गुरू घासीदास की आज जयंती मनाई जा रही है। मुख्यमंत्री ने सभी संभागीय मुख्यालयों में अनुसूचित जाति और पिछड़ा वर्ग के विद्यार्थियों के लिए छात्रावास तथा पृथक प्रयास विद्यालय खोलने की घोषणा की। और सरगुजा जिला पुलिस ने हमर बेटी हमर मान अभियान के तहत अंबिकापुर में वॉक ए कॉज कार्यक्रम का किया आयोजन। अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री मितान योजना के तहत अब लोगों को घर बैठे पैन कार्ड बनवाने की सुविधा मिलेगी। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने राज्य सरकार के कार्यकाल के चार वर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष्य में यह घोषणा की। पैन कार्ड बनवाने के लिए मितान को घर बुलाकर आवेदन देना होगा। इसके लिए टोल फ्री नंबर एक चार पांच चार पांच भी जारी किया गया है। इस नंबर पर फोन कर कोई भी नागरिक पैन कार्ड बनवाने से संबंधित जानकारी ले सकता है। गौरतलब है कि राज्य के चौदह नगर निगमों में फिलहाल मुख्यमंत्री मितान योजना का लाभ नागरिकों को मिल रहा है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने मुख्य सचिव को शैक्षणिक संस्थाओं सहित अन्य शासकीय भवनों के मरम्मत और रखरखाव की कार्ययोजना कर आगामी कैबिनेट की बैठक में प्रस्तुत करने को कहा है। उन्होंने कहा कि शाला भवनों, आश्रमों और छात्रावासों की मरम्मत की ओर पूर्व में ध्यान नहीं देने के कारण इन भवनों में पढ़ाई लिखाई करने में विद्यार्थियों को परेशानी हो रही है। इसलिए आगामी शैक्षणिक सत्र शुरू होने से पहले इन भवनों की मरम्मत और रखरखाव करना जरूरी है। वहीं प्रदेश के मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना भी शुरू की गई है। इस योजना का उद्देश्य निजी भूमि पर वृक्षारोपण को प्रोत्साहन देकर काष्ठ आधारित उद्योगों को बढ़ावा देना है। इससे लोगों को रोजगार भी मिल सकेगा। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने वृक्ष संपदा योजना का प्रस्ताव तैयार कर मंत्रिपरिषद की आगामी बैठक में इसे प्रस्तुत करने को कहा है। समाज को एकता, भाईचारे और समरसता का संदेश देने वाले बाबा गुरू घासीदास की आज जयंती है। इस अवसर पर प्रदेशभर में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल आज रायपुर के शासकीय आदर्श पोस्ट मैट्रिक अनुसूचित जाति बालक छात्रावास में आयोजित सम्मान और आभार कार्यक्रम में शामिल हुए। इस अवसर पर उन्होंने सभी संभागीय मुख्यालयों में अनुसूचित जाति और पिछड़ा वर्ग के विद्यार्थियों के लिए छात्रावास तथा पृथक प्रयास विद्यालय खोलने की घोषणा की। वहीं उन्होंने पोस्ट मैट्रिक बालक छात्रावास में पचास लाख रूपए की लागत से ई लाइब्रेरी बनाने की भी घोषणा की। समारोह को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि गुरू घासीदास ने मानवता को बचाने के लिए मानव मानव एक समान का संदेश दिया। साथ ही उन्होंने समाज में फैली कुरीतियों को दूर करने के लिए समानता, भाईचारा, प्रेम और सद्भाव का भी संदेश दिया। उन्होंने कहा कि गुरु घासीदास एकमात्र संत हैं जिन्होंने छत्तीसगढ़ी में उपदेश दिया। कार्यक्रम में नगरीय प्रशासन मंत्री डॉक्टर शिवकुमार डहरिया, संसदीय सचिव चंद्रदेव राय, महापौर एजाज ढेबर और रायपुर नगर निगम के सभापति प्रमोद दुबे भी शामिल हुए। वहीं मुख्यमंत्री श्री बघेल मुंगेली जिले के ग्राम लालपुर में आयोजित घासीदास जयंती समारोह में भी शामिल हुए। इस मौके पर उन्होंने विभिन्न विकास कार्यों के लिए एक करोड़ रूपए देने की घोषणा की। इससे पहले मुख्यमंत्री ने अपने निवास कार्यालय में गुरु घासीदास के चित्र पर माल्यार्पण कर उन्हें नमन किया और प्रदेश की सुख समृद्धि और खुशहाली की कामना की। वहीं विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत ने विधानसभा परिसर स्थित सेंट्रल हॉल में बाबा गुरु घासीदास के तैलचित्र पर श्रद्धासुमन अर्पित कर उन्हें याद किया। अपने संदेश में डॉक्टर महंत ने कहा कि गुरु घासीदास का जीवन दर्शन और विचार मूल्य पूरी मानव जाति के लिए कल्याणकारी है। वहीं कैबिनेट मंत्री मोहम्मद अकबर कबीरधाम जिले के ग्राम तारो और बंदौरा में आयोजित बाबा घासीदास जयंती समारोह में शामिल हुए। इसके बाद वे शासकीय पोस्ट मैट्रिक आदिवासी बालक छात्रावास में आयोजित शहीद वीर नारायण सिंह बलिदान दिवस कार्यक्रम में भी शामिल हुए। सरगुजा जिला पुलिस द्वारा हमर बेटी हमर मान अभियान के तहत लैंगिक समानता, सुरक्षित यातायात, महिला सशक्तिकरण और स्वस्थ शरीर के लिए जागरूकता अभियान चलाया गया। इसके तहत अंबिकापुर के गांधी स्टेडियम में वॉक ए कॉज कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इसमें स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव, खाद्य मंत्री अमरजीत भगत सहित जिला और पुलिस प्रशासन के अधिकारी तथा स्कूली बच्चे शामिल हुए। कार्यक्रम में शामिल लोगों ने जुम्बा डांस और वॉकथन किया। इस अवसर पर सरगुजा पुलिस द्वारा यातायात संबंधी समस्याओं के निराकरण के लिए हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया गया। राज्य के विभिन्न जिलों के नगर निगम, नगर पालिका परिषद, नगर पंचायतों और त्रिस्तरीय पंचायत संस्थाओं में रिक्त पदों की पूर्ति के लिए होने वाले उपचुनाव के लिए इन दिनों नामांकन पत्र दाखिल करने की प्रक्रिया चल रही है। नामांकन जमा करने की अंतिम तिथि तेईस दिसंबर है। वहीं नामांकन पत्रों की जांच चौबीस दिसंबर से की जाएगी। उम्मीदवार छब्बीस दिसंबर तक अपना नाम वापस ले सकेंगे और इसी दिन चुनाव चिन्हों का आवंटन किया जाएगा। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव और निकाय चुनाव के तहत मतदान नौ जनवरी को होगा। मतदान मतपत्र द्वारा राज्य निर्वाचन आयोग की मतपेटी से कराया जाएगा। गौरतलब है कि राज्य में एक जिला पंचायत सदस्य, दस जनपद पंचायत सदस्य, एक सौ सत्ताईस सरपंच और पांच सौ संतानवे पंच सहित कुल सात सौ पैंतीस रिक्त पदों पर उपचुनाव कराया जाएगा। वहीं प्रदेश के बारह जिलों के चौदह नगरीय निकायों में पंद्रह वार्ड पार्षदों के पदों पर भी उपचुनाव होना है। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle CG AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh एआईआर न्यूज। तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। भारतीय जनता पार्टी की रायपुर शहर इकाई ने कांग्रेस सरकार के चार साल पूरा होने के उपलक्ष्य में सरकार द्वारा की गई कथित वादाखिलाफी को दर्शाते हुए एक पोस्टर प्रदर्शनी लगाई। रायपुर के घड़ी चौक में लगाई गई इस प्रदर्शनी में कांग्रेस द्वारा किए गए छत्तीस वायदों को कटआउट बनाकर प्रदर्शित किया गया है। पूर्व नेता प्रतिपक्ष धरमलाल कौशिक ने इस प्रदर्शनी में शामिल हुए और उन्होंने राज्य सरकार पर लोगों से वादाखिलाफी करने का आरोप लगाया। उन्होंने यह भी कहा कि प्रदेश में महिलाओं के खिलाफ अपराधों में बढ़ोतरी हो रही है और जनता खुद को असुरक्षित महसूस कर रही है। कार्यक्रम में पूर्व मंत्री राजेश मूणत सहित अन्य भाजपा कार्यकर्ता भी शामिल हुए। वहीं दुर्ग जिले के रिसाली में भाजपा कार्यकर्ताओं ने विधानसभा स्तरीय सम्मेलन का आयोजन किया। इसमें पूर्व मंत्री अजय चंद्राकर शामिल हुए। इस मौके पर श्री चंद्राकर ने कहा कि प्रदेश में युवाओं को रोजगार नहीं मिला। वहीं आपराधिक घटनाएं लगातार बढ़ रही हैं। लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ नहीं मिल रहा है। सम्मेलन में भाजपा महिला मोर्चा की पदाधिकारी और कार्यकर्ता शामिल हुए। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स रायपुर के चिकित्सकों ने शिलांग में आयोजित राष्ट्रीय स्तर की प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता में तीन पुरस्कार प्राप्त किए हैं। इंडियन सोसाइटी ऑफ एनेस्थीसियोलॉजिस्ट की उनहत्तरवीं वार्षिक राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस शिलांग स्थित North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences में आयोजित की गई थी। इसमें विभागाध्यक्ष प्रोफेसर नंदकिशोर अग्रवाल के निर्देशन में जूनियर रेजिडेंट की टीम ने एजुकेशनल फेस्ट में भाग लिया। कॉन्फ्रेंस की प्रतिष्ठित प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता में डॉक्टर अभिमन्यु प्रभु ने स्वर्ण, डॉक्टर धनज श्री गणेश ने कांस्य और डॉक्टर नंदीश्वरा डीके ने पांचवें स्थान पर सांत्वना पुरस्कार प्राप्त किया। एम्स रायपुर के निदेशक professor doctor Nitin M Nagarkar ने टीम के प्रयासों की प्रशंसा करते हुए उन्हें बधाई दी है। अब और कुछ अन्य खबरें संक्षिप्त में। राष्ट्रीय सांख्यिकीय कार्यालय द्वारा प्रदेश में असमाविष्ट क्षेत्र में उद्यमों का वार्षिक सर्वेक्षण किया जा रहा है। इसी कड़ी में भिलाई में कर्मचारियों को जानकारी देने के लिए कार्यशाला का आयोजन किया गया।
अंतर्राष्ट्रीय अल्पसंख्यक अधिकार दिवस के अवसर पर आज रायपुर सहित प्रदेश के विभिन्न जिलों में कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। जांजगीर चांपा जिले के तिलई गांव में दो पक्षों के बीच हुई मारपीट की घटना में ग्यारह लोग घायल हो गए हैं। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। इसी जिले के देवरी मोड़ के पास अज्ञात वाहन की चपेट में आने से मोटरसाइकिल सवार एक युवक की मौत हो गई। दुर्ग जिले के भिलाई तीन में आज सुबह हुए दो सड़क हादसों में एक व्यक्ति की मौत हो गई, वहीं दो अन्य लोग घायल हो गए हैं। रायपुर के गुढ़ियारी इलाके में बीते सोलह दिसंबर को शोभा यात्रा के दौरान चाकूबाजी की घटना में एक युवक की हत्या के मामले में पुलिस ने दो नाबालिग सहित छह लोगों को गिरफ्तार किया है। जांजगीर चांपा जिले के जावलपुर गांव में जर्जर प्रायमरी स्कूल भवन को तोड़ते वक्त भवन की छत गिरने से दो लोग मलबे में दब गए। गंभीर हालत में दोनों को बिलासपुर के अस्पताल में भर्ती कराया गया है। कोंडागांव जिले में बस्तर फाइटर्स में भर्ती कराने के नाम पर करीब डेढ़ लाख रूपए की ठगी करने के मामले में पुलिस ने एक युवक को गिरफ्तार किया है। प्रभु यीशु मसीह के जन्मोत्सव कार्यक्रम के तहत मसीही समाज के लोगों ने आज धर्मगुरुओं की अगुवाई में रायपुर शहर में रैली निकाली और रायपुर रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर छह में लोको पायलट के साथ मारपीट कर लूट की घटना को अंजाम देने वाले तीन आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। उनके पास से मोबाइल और नगद रकम जब्त की गई है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। मुख्यमंत्री मितान योजना के तहत अब लोगों को घर बैठे पैन कार्ड बनवाने की सुविधा मिलेगी। मुख्यमंत्री ने मुख्य सचिव से वृक्ष संपदा की कार्ययोजना तैयार कर मंत्रिपरिषद की होने वाली बैठक में पेश करने को कहा। समाज को एकता, भाईचारे और समरसता का संदेश देने वाले बाबा गुरु घासीदास की आज जयंती मनाई जा रही है। मुख्यमंत्री ने सभी संभागीय मुख्यालयों में अनुसूचित जाति और पिछड़ा वर्ग के विद्यार्थियों के लिए छात्रावास तथा पृथक प्रयास विद्यालय खोलने की घोषणा की। और सरगुजा जिला पुलिस ने हमर बेटी हमर मान अभियान के तहत अंबिकापुर में वॉक ए कॉज कार्यक्रम का किया आयोजन। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।